कौन सोच सकता है कि दो सुपरस्टार्स की दो बड़ी फिल्में जो कि इंडिया के one of the biggest festivals पे रिलीज हो, उन दोनों का जो वर्डिक्ट होगा वो डिजास्टर होगा। क्योंकि इनकेस अगर आपको नहीं पता कि मैं किस चीज के बारे में बात कर रहा हूं तो आपको बता दूं, Maidaan और Bade Miyan Chote Miyan लास्ट वीकेंड यानी ईद के मौके पे रिलीज हुई थी और इन दोनों फिल्मों की जो Box Office ट्रेंडिंग है वो इतनी ज्यादा पुअर है कि अभी देखने में ऐसा लग रहा है कि दोनों की दोनों फिल्में डिजास्टर होने वाली हैं। जहां मैं सबसे पहले अगर Bade Miyan Chote Miyan के डे वाइज कलेक्शन की बात करूं तो फिल्म इलेवेंथ ऑफ अप्रैल यानी थर्सडे को रिलीज हुई थी, जहां इस फिल्म ने फर्स्ट डे 15.65 करोड़ की कमाई की। कलेक्शन एक्चुअली डिसेंट थे क्योंकि फिल्म का जो हाइप है वो अच्छा खासा था और फिल्म देखने से पहले ऑडियंस को पता भी नहीं था कि फिल्म कैसी होने वाली है। लेकिन जैसे ही फिल्म का फर्स्ट शो खत्म हुआ, फिल्म का जो वर्ड ऑफ माउथ है वो बिल्कुल डिजास्टर्स रहा और फिल्म का वर्ड ऑफ माउथ इतनी ज्यादा आग की तरह फैला कि फिल्म ने अपने सेकंड डे यानी फ्राइडे को सिर्फ 7.6 करोड़ की कमाई की, यानी जो कलेक्शन है वो ऑलमोस्ट बिल्कुल आधे हो गए। वहीं सैटरडे को वीकेंड की शुरुआत हो चुकी थी तो इसने फिर से एक स्लाइड सा जंप देखा, जहां इसका कलेक्शन आया 8.42 करोड़ का। वही संडे इसने थोड़े से और कलेक्शन किए और 9.05 इतना हुआ संडे का फिगर। तो इस तरीके से Bade Miyan Chote Miyan का चार दिन का जो एक्सटेंडेड वीकेंड था उसमें इसने 40 करोड़ की कमाई की, जो कि मैं कहूंगा एक एवरेज कमाई है। लेकिन अगर मैं आपको इस फिल्म का बजट बताऊंगा तो फिर आपको इसकी कमाई बहुत ज्यादा कम लगेगी, क्योंकि इस फिल्म का टोटल बजट है साढ़े तीन सौ करोड़ और उस तरीके से इस फिल्म को एवरेज का वर्डिक्ट पाने के लिए भी कम से कम मिनिमम साढ़े तीन सौ करोड़ की कमाई करनी होती। लेकिन अभी इस फिल्म की ट्रेंडिंग इतनी ज्यादा बुरी चल रही है कि देखने में ऐसा लग रहा है कि मोस्ट प्रोबेबली ये इंडियन Box Office पे सौ करोड़ भी नहीं कमाएगी। इसका मतलब इस फिल्म का जो नाम है वो हंड्रेड परसेंट डिजास्टर में आने वाला है। तो ये तो चलो एक ऐसी मूवी हुई जिसका कंटेंट वीक था, लेकिन on the flip side Maidaan film जिसका कंटेंट भी बहुत अच्छा था और जिसका पब्लिक वर्ड ऑफ माउथ भी बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग गया, लेकिन फिर भी उस फिल्म के जो कलेक्शंस है वो काफी ज्यादा शॉकिंग है। यहां मैं आपको बता दूं कि वो फिल्म वेडनेसडे को अर्ली प्रीव्यूज में रिलीज हुई थी, यानी उसके जो शोज हैं वो वेडनेसडे की शाम को लगा दिए गए थे, जहां डे जीरो को उसने 2.6 करोड़ की कमाई की। उसके बाद थर्सडे को जब Bade Miyan Chote Miyan के साथ वो फिल्म प्रॉपर रिलीज हुई तब फर्स्ट डे उसका हुआ 4.5 करोड़ का। इसके बाद डे टू यानी फ्राइडे था तो कलेक्शन फिर से कम हो गए जो कि है 2.75 करोड़ के। पब्लिक का क्योंकि वर्ड ऑफ माउथ बहुत अच्छा था तो इस फिल्म का वीकेंड काफी अच्छा रहा, जिससे सैटरडे को इस फिल्म ने 5.75 करोड़ की कमाई की और जो संडे है वो इस फिल्म का पीक रहा क्योंकि सिंगल डे में इसने 6.4 करोड़ की कमाई की। तो इस तरीके से Maidaan फिल्म का चार दिन का weekend total plus early previews का जो टोटल हुआ है वो हुआ है बाईस करोड़, जो कि मैं कहूंगा बहुत ज्यादा बिलो एवरेज है दो रीजंस की वजह से। सबसे पहला तो यह कि कुछ टाइम पहले अजय देवगन की फिल्म शैतान आई थी और उस फिल्म का जो तीन दिन का वीकेंड टोटल था वो तकरीबन अस्सी करोड़ का था। सेकेंडली एक चीज जो Maidaan के साथ सबसे ज्यादा कंसर्निंग है कि इस फिल्म का जो बजट है वो तकरीबन सौ करोड़ है। तो अगेन इस फिल्म को भी एक एवरेज का वर्डिक्ट पाने के लिए मिनिमम इंडियन Box Office पे सौ करोड़ की कमाई करनी ही करनी होगी। लेकिन ये बहुत ज्यादा अनफॉर्चुनेट बात है कि पब्लिक ने इस फिल्म को अप्रिशिएट तो किया, जिससे इसके कलेक्शन थोड़े बहुत वीकेंड पे बढ़े भी, लेकिन फिर भी वो इतने नहीं बढ़े कि Maidaan एक भी सिंगल डे डबल डिजिट्स में कमा पाए, which basically means कि पब्लिक इस फिल्म को बहुत ज्यादा देखने में इंटरेस्टेड ही नहीं है। और उसका एक सॉलिड रीजन ये भी है कि इस फिल्म का जो ट्रेलर था वो बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव नहीं था, तो इस वजह से ना ही फिल्म को बड़ी ओपनिंग लगी और उसके बाद जब public word of mouth positive भी हुआ तब भी इसके कलेक्शन बढ़े तो, लेकिन वो वैसे नहीं बढ़े जिस तरीके के बढ़ने चाहिए थे। लेकिन इन सबके ऊपर जो सबसे इंटरेस्टिंग बात है वो ये है कि यहाँ पे हिस्ट्री रिपीट हुई है। यहाँ मैं आपको बता दूं कि दो साल पहले भी ईद के मौके पे ही एग्जैक्टली कुछ ऐसा ही हुआ था, जहां पे सेम एक्टर्स की यानी अजय देवगन की फिल्म रनवे 34 रिलीज हुई थी और टाइगर श्रॉफ की फिल्म हीरोपंती 2 रिलीज हुई थी, और उस टाइम भी दोनों एक्टर्स की फिल्मों का जो वर्ड ऑफ माउथ है वो ऑलमोस्ट सिमिलर था।
जहां लोग Bade Miyan Chote Miyan की तरह ही उस टाइम टाइगर श्रॉफ की रिलीज हुई हीरोपंती 2 को क्रिंज कह रहे थे और इस वजह से वो फिल्म Box Office पे डिजास्टर रही। But on the contrary Ajay Devgan की फिल्म रनवे 34 को सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा अप्रिसिएशन तो मिल रहा था, लेकिन जो पॉजिटिव वर्ड ऑफ माउथ है वो कलेक्शन पे कहीं भी नहीं रिफ्लेक्ट कर रहा था और इस वजह से रनवे 34 जो कि एक डिसेंट सी अच्छी फिल्म थी, उस फिल्म का भी जो Box Office वर्डिक्ट है वो डिजास्टर रहा था। जिसका पूरा कंक्लूजन ये है कि पब्लिक is the king, यानी Box Office पे सिर्फ अच्छी फिल्में नहीं काम करती हैं, लेकिन वो अच्छी फिल्में जिसके साथ पब्लिक खड़ी होती है सिर्फ वही Box Office पे हिट, सुपर हिट या फिर ब्लॉकबस्टर होती है।